असली उपाई यही है, असली उपाई क्या है? ऐसा ही जिसा जानवर, जानवर कसाई खाने में एक जवानवर को मार दिया जाता है, ठीक है? और दूसरा जानवर आराम से घास खा रहा है वह सोच रहा है कि मैं सुरक्षित हूँ वह नहीं जानता कि अगले पल मुझे मार दिया जाएगा अब कसल खाने में आप लोग देखे होंगे कि बहुत सारा वापर बकरा बंधा हुआ होता और जब कसाई एक बकरे को टान किलाता है काटने के लिए उसको तो बाग बागी जितने भी बकरे हैं वह लोग सोचते हैं कि अरे हम तो सेफ हैं हमको क्या होगा हम तो अराम से घास का रहे हैं हमको मजा आ रहा है या वैसा सोचने वाला जानवर होता है बस जानवर ही सोचता है कि अभी हम सुरक्षित हैं अभी बस वही मर रहा इंसान कैसा सोच नहीं होता माना जीवन का मतलब है कि किसी को मारा जा रहा है तो उसे तुरंट चेताउनी दी देनी चाहिए तुरंत चेतावनी लेते हुए उसको जानना चाहिए कि मेरी बारी भी आ रही है, मुझे दूर जानना चाहिए ऐसा इंसान सोचता है, जानवर नहीं और हम लोग अपना सोच तिरे-दरे कैसे कर रहे हैं, जानवर जैसा कि उसके साथ हो रहा तो होने दोना, कोई बात नहीं, हाँ, जब वो मेरे साथ होगा तब हमको बस चेतावनी रहा है, ऐसा हम लोग सोचते हैं, लेकिन जब आपके साथ होगा, तब बचावा आप नहीं कर पाईगा उस चीज़ा, तो इससे जूड़ी हुए एक कहानी है, कहान तो उनके माता और पिता जब उहां आएं, तो उन्होंने देखा कि उनके बच्चे खत्रे में, वे शिकारी के जाल में फसे हुए, तो मा ने तुरंती बच्चे को बचाने के लिए, उसके उपर कूद गई, और उसको भी पकड़ लिया गया, यह क्या है कि एक शिकारी है, और वो जाल बानता है, तो जहां छोटा मोटा पंच्ची होता है, वहां जाके फस जाता है, अब उसका माँ पापा जो आते हैं, तो देखती कि उसके बच्चे फसे हुए, तो माँ क्या करती है, बच्चे को बचाने के लिए, उस उसको बचा लेंगे, और उसको भी फिर पिता ने देखा अब अगर मैं जाओं तो मुझे भी पकड़ लिया जाएगा पिता क्या सोच रहा है देखो बच्चा तो फसा ही मा भी फस गई अगर हम जाएंगे तो हम भी फस जाएंगे ऐसा कौन सोच रहा है मुझे चले जाना चाहिए वो सोचा कि नहीं भईया अग मुझे चले जाना चाहिए तो एकदम सही सोचा है या बुद्धी मानता कहा जाता इसको इसको बोलते हैं बुद्धी मानता अब वहां देखिया आप इसको माया है ठीक है इसको आप माया देख सकते हैं कि माया में इंसान कैसे फस रहा है आप किसी को छुलाने जाएगा माय तुझ को माया में एकदम बहुत गहरी तरह से फसा गुआ तुझ कई छर llev आप उसको चुलने जायेगा ता खुद फंज जाएगा अगर आपके पास क्रिश्णा का पावर नहीं होगा तो आप खुदी वहां फंच जाएगा आप जरुत नहीं पढ़ेगा कि आप वहां जाके डिफेंश करे अपने आपको ये करे वो करे आप खुदी उसमें भोल जाओ खुदी पता नहीं चलेगा आपको उस समें तो यहीं देखिया कि कैसे को इंसान फंच जाता है आप अपने परिवार समाज को सुरक्षा नहीं दे सकते इब आप अपने परिवार समाज को सुरक्षा नहीं दे सकते आप उन्हें सुरक्षा दे ही नहीं सकते अगर उनको मरना होगा तो वे मरेंगे वे माया के जाल के संजाल में जरारोग मृत्तियु से बचा सकते हैं क्या उनको मरने से बचा सकते हैं क्या उनको जब माना लेगा तभी मरेगा हो जहाए आप उसका जिंदगी कितना भी गैरेंटी लीजिए गैरेंटी उसी का होता है जो आपके हाथ में है आपका हाथ में आपका खुद का जीवन नहीं त तो आप दूसरा का लाइप का गैरेंटी कैसे ले सकते हैं पहले ये बात आप सुचिए कि आपको खुद को नहीं पता है कि आपके साथ क्या होने वाला आगला पल तो आप दूसरा का जिन्दगी गैरेंटी कैसे ले सकते हैं ठीक है महाराज यहीं पर हम विराम देते हैं हरे क्रिश्णा हरे हरे बोड़ा